पर सिखषक की गर्मा हुई तार-तार बड़ी खबर लखीम पुर्खीरी से एक बार फिर सिखषक की गर्मा हुई तार-तार सिखषक छात्राओं से करता था अश्लील हरकते अभिभाब को निख शिखषक को विद्याले में ही पीड़ा कुत्वानी मुहम्दी शेत्र का पूरा मामला बता जा रहा है बड़ी खबर आपको बता रहा है और एक बार फिर सिक्षक की गर्मा हुई तारतर और तस्वीरों में आप देख सकते हैं आपर किस तरीके से अभिवावत सिक्षक की पिटाई करते हुए आपको नजर आ रहे हैं बतादे कि सिक्षक छात्राओं से करता था अशली हरकते और ये तस्वीरे आप देख सकते हैं जहाँ पर अभिवावको ने जम कर पीटा सिक्षक को और तस्वीरों में अभी आप ये देख सकते हैं कि प्रिंस्पल महोदिया भी यहाँ पर बैठी हुई हैं उनके सामने सिक्षक की पिटाई के जौरी ये वावको दोरा के न्यूज आपको एक्स्क्लूजिव तस्वीरे दिखा रहा है सिर्फ के न्यूज पर ये तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं सिक्षक की पिटाई की जौरी लखीम पुर्खीरी का ये मामला जहाँ पर एक बार फिर सिक्षक की गरिमा हुई तार-तार पता दे कि सिक्षक छात्राओं से अश्की भी हरकती करता था और उसके बाद अविवावको ने सिक्षक को विद्याले में ही पीटा यहाँ पर आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि प्रिंसिपल महोदया भी मौजूद है और उनके सामने सिक्षक के पिटाई करते हुए अविवावक नजर आ रहे हैं के न्यूज आपको यह एक्स्क्लूजिव तस्वीरे दिखा रहा है लखीन पूर खीनी से जहाँ पर एक बाद सिक्षक की गरिमा को तार-तार करता हुआ यह सिक्षक और उसके बाद अविवावको ने जम कर पिटाई के सिक्षक की इस्कलूजिव तस्वीरे कोतवाली मौहमदी शेतर का बुरा मामला बताय जा रहा है बड़ी ख़बर आपको बतारे लखीन पर खीनी से जहाँ पर एक बाद सिक्षक की गरिमा तार-तार हुई बता दे कि सिक्षक छात्राओं से अश्लील हरकते करता था और अविवावको ने सिक्षक को विद्याले में ही पीता और प्रिंसिपल महद्या के साब ने सिक्षक के पिटाई की गई विवाब को ने पिटाए की क्योंकि स्पिक्षक छात्राओं के साथ अश्ली हरकते करता था और और अफ़